दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। अभी ram navami के मौके पर देश के 6-7 राज्यों में जिस तरह की स्थितियाँ पैदा हुई, उनसे उभरते हुए सवाल बहुत बड़े हैं देश की राजनीति के लिए। क्या हमारे देश में धर्म के राजनीतिक मंसूबों ने पूरे देश की राजनीति को खत्म करने का प्लान बना लिया है, या राजनीति स्वयं धर्म, धर्मशास्त्र बन गई है, उसका एक्सटेंशन बन गई है? दोस्तों, मुझे बहुत पुराना एक कथन याद आ रहा है, जब डॉक्टर बी आर अंबेडकर भारत की संविधान की जो ड्राफ्टिंग कमेटी है उसके चेयरमैन साहब, और जिसको मौजूदा सत्ताधारी और देश के सारे दल जिनका बहुत सम्मान करते हैं, उन्होंने अपने एक आलेख में लिख बोला था, और मैं हूबहू वो लाइन पढ़ के सुना रहा हूं कि politics in India is nothing but theology in action. यानी उनका यह कहना था, एक बड़े प्रसंग में उन्होंने ये बात कही थी कि भारत में जो राजनीति है वो धर्मशास्त्र का एक तरह से प्रकटीकरण है व्यवहार में। ये बात उन्होंने कह दी थी, और उन्होंने ऐसे ही परिदृश्यों को देखकर कहा होगा जो आज भारत की राजनीति में मौजूद हैं और दिखाई दे रहे हैं। आप ये मत समझिए कि देश में पहले परिस्थितियाँ ऐसी नहीं थी। जिस समय देश आजाद हुआ और आजादी के बाद जो हालात थे, जिस हालात में महात्मा गांधी की नृशंस हत्या हुई थी, उस दौर को भी अगर आप देखिए तो भयावह तस्वीर पेश करता है। लेकिन अब तो इतिहास की किताबों से उन चीजों को भी मिटाया जा रहा है। हम संक्षेप में उसकी भी बाद में चर्चा करेंगे। लेकिन अभी कम्युनल राइट्स को लेकर जो परिस्थितियाँ बनती जा रही हैं, ये अजीबो गरीब भयावह स्थिति है कि अपने देश में जो धार्मिक महापुरुष हैं या हमारे भगवान ईश्वर जो भी आप कह लीजिए महापुरुष, इनकी जयंतियों को इनके, इनके नाम पर या इनकी, आ, इनके जन्म के आधार पर जो भी चीजें हमारे सामने हैं, इनके जन्म पर जो आयोजित होते हैं दिन, उन मौकों का भी दुरुपयोग किया जा रहा है।
अगर आप अपने महापुरुषों, अपने देवताओं, अपने ईश्वरों, अपने देवी दे, दे, देवियों की जो जयंती है, उनका जो जन्मदिन है, अगर उनका भी दुरुपयोग करें उपद्रव के लिए, अशांति के लिए, समाज को बांटने के लिए, देश को बर्बाद करने के लिए, तो अब आप सोचिए कि वे लोग ईश्वरवादी हैं, वो ईश्वर के साथ हैं, वो मनुष्यता के साथ हैं, वे समाज के साथ हैं, देश के साथ हैं, या इन सब के विरोध में खड़े हैं। लेकिन आज धार्मिक जो महापुरुष हैं या धर्मशास्त्र में जिनको ईश्वर की उपाधि मिली हुई है, जिनको स्टेटस मिला हुआ है, उनकी जयंतियों के दिनों को भी सियासी हथियार के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। यानी त्योहार बन गए हैं राजनीतिक हथियार। ये हैरतअंगेज है, लेकिन इस पर सब खामोश हैं। संविधान के आर्टिकल 25 से 28 के बीच में धार्मिक आजादी को लेकर, धर्म को लेकर, स्टेट से उसके रिश्ते को लेकर बहुत सारी चीजें कही गई हैं। दोस्तों, मेरा विश्वास है कि अगर भारत के राजनेताओं को उस समय जो परिस्थितियाँ थीं और थीं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल परिदृश्य में वो सब गायब था, लेकिन न जाने क्या कारण था कि धर्म और स्टेट के सेपरेशन को ज्यादा स्ट्रांग बनाने वाली आर्टिकल क्यों शुमार नहीं की गई। और इसके लिए डॉक्टर बी आर अंबेडकर को आप जिम्मेदार नहीं ठहरा सकते, क्योंकि बी आर अंबेडकर संविधान सभा में इकलौते व्यक्ति थे जो अपनी विचारधारा के शेष जो लोग थे उसमें कुछ एक को छोड़ दिया जाए तो सभी लोग उस समय की जो सत्ताधारी पार्टी थी कांग्रेस, उसी के नुमाइंदे थे, कुछ एक को अगर छोड़ दिया जाए तो। लेकिन विजुअलाइज नहीं किया गया। मैं उनको जिम्मेदार या दोषी नहीं ठहराता जिन लोगों ने इसका प्रबंध या प्रावधान नहीं किया, वरना आज की तरह किसी देवी देवता के जन्मदिन या जयंती या नवमी के नाम पर जो त्योहार मनाए जाते हैं और बड़े इज्जत आदर के साथ और श्रद्धा के साथ मनाए जाते हैं आम लोगों द्वारा, उस मौके पर एक मीटर सवा मीटर से लेकर के और न जाने कितने लंबे चौड़े हथियार चमकाए जाते हैं, जुलूस निकाला जाता है उन देवताओं के नाम पर, ये कम से कम घटित नहीं होने दिया गया होता, कड़े प्रावधान हो गए होते। लेकिन आज स्थिति यह है कि स्टेट के पास पावर है, राज्यों के पास भी अधिकार है, लेकिन फिर भी वे रोक नहीं पा रहे हैं कि हथियार बंद जुलूस, धार्मिक जुलूस निकलने ही न दिया जाए।
और जुलूस की क्या ज़रूरत है? अपने महापुरुष की, अपने ईश्वर की, अपने देवी देवता की श्रद्धा में अगर कुछ करना है तो अपने घरों में करें, मंदिरों में करें, उपासना स्थलों में करें, मस्जिदों में करें, गुरुद्वारों में करें। अगर जुलूस कुछ लिमिटेड निकाले भी जाते हैं कुछ दिन पर तो प्रशासन से उसकी मंजूरी हो और साथ में यह भी शर्त हो कि कोई हथियार चमकाता हुआ ना निकले। दंगे की, उपद्रव की, अशांत की, सामाजिक सांप्रदायिक झड़पों की नौबत ही ना पैदा हो। लेकिन आज तो बिल्कुल डाॅक्टर अम्बेडकर की वो लाइनें मूर्त होती नजर आ रही हैं कि भारत में इनको धर्म को इस्तेमाल किया जा रहा है, धार्मिकता के नाम पर सांप्रदायिकता का नंगा नाच हो रहा है। दोस्तों, बिहार के नालंदा और सासाराम में जो दंगे हुए, जो अब थमे हुए हैं, इनके बारे में भी, इनके बारे में भी राज्य के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं आज ही की तारीख में बिहार विधानसभा के बजट सत्र के आखिरी दिन वहां कहा है, डिक्लेयर किया है कि दो दिन में वो पूरी की पूरी रिपोर्ट रिवोल, रिवील करेंगे कि आखिर इन दंगों के पीछे कौन है। और उनका कहना है कि हमें पता चल गया है और बहुत सारी बातें इकट्ठा की जा रही हैं, सूचनाएं इकट्ठा की जा रही हैं, हम इसको रिवील करेंगे। और दोस्तों, हमारी जो जानकारी मिली है, जो मीडिया में भी छन छन के आई हैं, और कुछ फैक्ट फाइंडिंग जो कमेटीज या टीम्स जो गई थी वहां, उनका भी ये कहना है कि सासाराम और bihar sharif में इस तरह के कम्युनल क्लैशेस, कम्युनल राइट्स कराने की योजना थी। टारगेट बनाया गया था कुछ लोगों, कुछ समूह, समूहों को, कुछ घरों को, और दंगे की जो भीड़ थी, दंगाई जो भीड़ थी, उसमें कोई आसपास का आदमी नहीं था, नजदीकी लोग नहीं थे, उस इलाके के लोग नहीं थे, वे बाहर से आए थे। वे बाहर से क्यों आए थे, किसने लाया था? और बिहार के गांवों में पूरी की पूरी तैयारी थी, हर गांव में, हर कस्बे में जुलूस निकलवाने की। आखिर ये तैयारी कौन कर रहा था? कहीं ऐसा तो नहीं कि एक स्टेट जो राजनीतिक रूप से कुछ ताकतवर लोगों को, ताकतवर समूहों को नागवार गुजर रहा हो कि यहां उनकी दाल नहीं गल रही है या दाल गलती नजर नहीं आ रही है तेईस चौबीस में, तो जानबूझकर एक योजना के तहत पोलराइजेशन कराने की कोशिश की गई, समाज को बांटने की कोशिश की गई। और अगर यह सिलसिला जारी रहा तो निश्चित रूप से स्थितियां बदली जा सकती हैं, ये अंदाज लगाने की भी कोशिश की गई। bihar sharif में दोस्तों मदरसा अजीजिया, सौ साल से भी ज्यादा पुराना ये मदरसा माना जाता है। नालंदा ज़िले का हिस्सा है। नालंदा में एक समय महान पुस्तकालय जलाया गया था। मैं मिनी नालंदा तो नहीं कहूँगा मदरसा जी जीजिया जी जी अजीजिया को, लेकिन मिनी खुदाबख्श लाइब्रेरी ज़रूर ज़रूर कहूँगा, क्योंकि इसमें सैकड़ों हज़ारों किताबें थीं जिनको जला दिया गया। तो आखिर निशाने पर एक पुस्तकालय क्यों था? इतिहास को अपने ढंग से व्याख्यायित करने वाले, इतिहास को खास ढंग से डिस्टार्ट करने वाले लोगों के लिए क्या यह भी एक मुद्दा था, एक मसला था? तो बहुत सारे सवाल इस खड़े हो गए हैं। महाराष्ट्र के औरंगाबाद, जिसका नाम संभाजी राव नगर अब है, वहाँ अभी भी अभी भी अशांति है, अभी भी उपद्रव जारी है। बीजेपी शासित, शिवसेना शासित प्रदेश है, शिंदे वाली शिवसेना। बंगाल में रिशड़ा के इलाके में अशांति अब भी है, बिहार में अशांति थोड़ी रुकी है। सरकार शासन को ये यकीन है कि चीज़ें ठीक हो जाएँगी, लेकिन फिर सवाल उठता है कि क्या राजनीति धर्म का दुरुपयोग कर रही है या धर्म क्या राजनीतिक मंसूबे लेकर सामने आ रहा है? ये एक बड़ा प्रश्न है दोस्तों, और हमारी पूरी सामाजिकता के लिए हमारी जो वाजिब ज़रूरतें हैं, हमारे वाजिब जो कंसर्न हैं, कहीं ना कहीं उसको दबोचता नजर आ रहा है। और दूसरा जो प्रसंग है जो बहुत महत्वपूर्ण है, वो मैं ज़रूर आपके सामने आज AajKiBaat में रखना चाहूँगा कि इस बीच में NCERT की जो किताबें हैं, और आप जानते हैं दोस्तों कि NCERT भारत सरकार की एक ऐसी संस्था है जिसको ऑटोनॉमी मिली हुई है और वो पाठ्यक्रम की किताबें भी तय करती है, शिक्षा के बारे में उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। लेकिन अभी खबरें लगातार आ रही हैं अखबारों में और तमाम माध्यमों में कि बहुत बुरी तरह किताबों को एडिट किया जा रहा है, डिलीट किया जा रहा है, उनके बहुत सारे महत्वपूर्ण पोर्शन। और इंडियन एक्सप्रेस ने आज एक खुलासा किया है। खुलासा क्या किया है वो बिल्कुल साफ है, डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है, उसका एविडेंस है कि महात्मा गांधी की नृशंस हत्या के बारे में भी जो प्रसंग है किताबों में, उस, उस उन अंशों को भी, उन अंशों को भी ग्यारहवीं बारहवीं की किताब है राजनीति शास्त्र की, NCERT की, जो बच्चों को पढ़ाई जाती है, उसमें से तमाम वे पोर्शंस हटाए जा रहे हैं जो गांधी जी की नृशंस हत्या से जुड़े हुए हैं। अब जैसे एक बात जो हटाई गई है, जो इंडियन एक्सप्रेस ने जिसको बहुत प्रमुखता से छापा है, कि गांधी जी की जो हिंदू मुस्लिम एकता की कोशिशें थीं वो उस समय के हिंदू उग्रवादियों को बिल्कुल नापसंद थीं और इससे वे लोग यानी हिंदू उग्रवादी जो थे तत्व, वो उनके खिलाफ आक्रोशित थे, यानी गुस्से में थे, और ये पोर्शन डिलीट कर दिया गया।
यह भी पोर्शन डिलीट कर दिया गया कि गांधी जी की हत्या के बाद जो इस जो जो इस तरह के कुछ संगठन थे, हिंदूवादी संगठन या एक्सट्रीमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, उस उन लोगों को बैन भी किया गया था। उसमें आरएसएस का भी नाम है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का भी नाम है। ये लाइन भी डिलीट कर दी गई है किताब की। गांधी जी उन लोगों द्वारा नापसंद किए जाते रहे जो भारत में भी पाकिस्तान के मुस्लिम राष्ट्र की तरह हिंदुओं का एक राष्ट्र बनाना चाहते थे, यानी एक हिंदू राष्ट्र की बात करना चाहते थे। ये पोर्शन भी डिलीट कर दिया गया है। गांधी जी की हत्या के बाद सांप्रदायिक संगठनों पर जो रोक लगी, रोक लगने की बात तो बहुत प्रमुखता से जो पहली किताब में थी वो गायब। इसके अलावा दोस्तों, इसके पहले हमने देखा है कि मुगल पीरियड के बहुत सारे पोर्शंस को बिल्कुल डिलीट कर दिया गया है और 22 जून 2022 को जो एक इन किताबों का जो प्रारूप पेश किया गया था रिपोर्ट में, उससे भी इतर बहुत सारी चीज़ें डिलीट की गई हैं, जिनके बारे में अभी मैंने चर्चा की गांधी जी के नृशंस हत्या के कॉन्टेक्स्ट में। अब सवाल इस बात का है कि ऐसा क्यों हुआ, तो इसके बारे में जो NCERT के डायरेक्टर साहब हैं उनसे इंडियन एक्सप्रेस ने जो बातचीत की, उसमें उनका कहना था कि ये नया नहीं है, ये सब पहले हो चुका था। हो सकता है बाद में उनके एक अफसर जो मिस्टर एपी बेहरा को कोट किया है इंडियन एक्सप्रेस ने, उस, उन्होंने कहा है कि ये हो सकता है कि उस समय जो चीज़ें हुई थी वो कुछ चीज़ें छूट गई हों इधर, लेकिन ये सब पहले ही डिलीट की जा चुकी हैं और इसमें कोई नई बात नहीं है। इसी तरह से दोस्तों गुजरात में दंगों के बारे में जो घेटोआइजेशन की प्रवृत्ति का एक अंश था उसको भी हटा दिया गया है। इतिहास की किताबों में, खासकर बारहवीं की किताब में बहुत सारे ऐसे प्रसंग हैं गोडसे के बारे में, जैसे एक बहुत महत्वपूर्ण प्रसंग है नाथूराम गोडसे, जो नाथूराम गोडसे जो हत्यारा था महात्मा गांधी का, उसके बारे में एक लाइन थी जो कि वो पुणे के ब्राह्मण शब्द यूज किया गया है, उसको डिलीट कर दिया गया है और उसकी जगह एक यंग मैन के रूप में आ, आ, उनको आ, उसका एडजेक्टिव यूज किया गया है। इससे पहले दोस्तों, जैसा मैंने पहले कहा कि इतिहास के वे पीरियड, वह वह काल जो मुगल पीरियड कहलाता है, उसके बहुत सारे प्रसंग गायब हैं और क्लास सेवेंथ की हिस्ट्री बुक्स में तुगलक, खिलजी और मुगल काल के सारे भी चैप्टर हटा दिए गए हैं। हुमायूं, शाहजहां, बाबर, अकबर, जहांगीर, औरंगजेब सब कुछ गायब करा दिए गए हैं, काफ़ी काफ़ी हिस्सा इनका। बारहवीं की किताब से भी कई प्रसंग और गायब किए गए हैं। Kings and Mughal courts chapter delete कर दिया गया है। इमरजेंसी के भी कुछ प्रसंग अद्भुत ढंग से गायब किए गए हैं, खासकर इमरजेंसी को लेकर जो प्रतिरोध आंदोलन था लोगों का, उसके बारे में न जाने क्यों गायब किया गया है। इमरजेंसी तो कांग्रेस के दौर में लगी थी, तो मौजूदा निजाम को, मौजूदा शासन को उस पोर्शन को डिलीट करने का क्या मतलब निकलता है? कहीं ऐसा तो नहीं कि मौजूदा दौर में आंदोलन या जन आंदोलन की संभावना के मद्देनजर इस पोर्शन को गायब कर दिया गया हो कि उस समय की चीज़ों को पढ़कर लोग इंस्पायर ना हो। तो ये सब कुछ पहलू ऐसे हैं जो बताते हैं कि किस तरह से हमारे जो मौजूदा निज़ाम है और जो मौजूदा जो हमारे शासक हैं या हमारे नीति निर्धारक हैं, जो शिक्षा से लेकर संस्कृति तक हर जगह निर्णय कर रहे हैं, और इस निर्णय के पीछे जो दिखाई पड़ते हैं वे और जो नहीं दिखाई पड़ते हैं वे, इन सभी लोगों के बारे में कहा जा सकता है कि निश्चित रूप से इतिहास से डरने वाले लोगों की संख्या कुछ बड़ी है। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, जो इतिहास से डरते हैं, जो इतिहास को अपने ढंग से, मनमाने ढंग से पेश करने की जिद करते हैं, उन्हें इतिहास बहुत लंबे समय तक याद नहीं करता है। इतिहास से सबक लेना चाहिए, इतिहास से सीखना चाहिए और एक बेहतर इतिहास बनाने की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। तो इन शब्दों के साथ आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।